नमस्कार, प्रणाम। हम अनु चौधरी। अगर आप सब मुझे लाइव देख पा रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए, जिससे मुझे पता चले कि आप लोग मुझे लाइव देख पा रहे हैं। आज मैं मतलब बहुत अफसोस वाली बात बताना चाह रही हूँ कि लोग आर्टिस्टों की इज्जत क्या करते हैं। लोग डायरेक्शन करते हैं तो सोचते हैं कि आर्टिस्ट को खरीद लिए हैं या आर्टिस्टों की इज्जत नहीं है कि क्या पता। आज की बात है, विक्की जी को एडिटर हैं विक्की जी बनारस से, हम उनको एक साल से जान रहे हैं, यहीं पटना रह रहे हैं। उन्होंने मुझे शूटिंग के लिए बोला, मैंने कहा ठीक है शूटिंग के लिए, लेकिन तुमने जो फिल्म प्रोडक्शन क्या लिखा था उसका नाम दो ना सर, जो करवाए थे हम तुमसे, दो जो लिखवाए थे। तो हम उनके पास पूजा रॉय नाम की आर्टिस्ट थी, अपनी आर्टिस्ट को काम करने के लिए भेजा। एक अनुराग मूवीज़ प्रोडक्शन के डायरेक्टर हैं, इनका नाम मैंने पहली बार सुना है, पता नहीं वो कैसे डायरेक्टर हैं। उनका नाम है रंजीत महापत्रा, Ranjeet Patra जी। उनका रिकॉर्डिंग भी है मेरे पास। उन्होंने ये बोला है, हमने उनको कॉल किया, मैंने उनके आपको वो रिकॉर्डिंग भी मैं फेसबुक पे भेजूंगी, आप लोग ज़रूर सुनिएगा, आप लोग खुद बताइएगा कि आर्टिस्टों की इज्जत नहीं होती है। उन्होंने मुझसे तो सही से बात किया, हमने कहा सर आप कैसे मतलब डायरेक्टर हैं, आप काम कराना आर्टिस्टों से जानते हैं, लेकिन इंसान को पेमेंट नहीं दे सकते हैं आप काम कराने के बाद। तो उन्होंने बोला तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमको कॉल करने की, तुम हमसे कब हमसे बात करके भेजी थी। मैंने बोला सर आपसे बात नहीं की थी, विक्की जी ने हमको बोला है आपको कॉल करने के लिए, इसके लिए मैंने आपको पेमेंट के लिए कॉल किया है। उसने बोला विक्की से बात कराइए। हम खुद विक्की के ऑफिस गए थे पेमेंट के लिए कि कम से कम वहाँ जाके पेमेंट करेंगे। आज लॉकडाउन का टाइम है, पेमेंट को लेके बहुत लोग को झेलना पड़ रहा है। मैं गई उस रंजीत से मैंने बात किया और रंजीत ने बोला विक्की से बात कराइए। विक्की को मैंने फ़ोन दिया तो उसने क्या बोला, बोलता है कि कौन रंडी है, बताइए ये कौन सा तरीका है अपशब्द यूज़ करने का, आर्टिस्ट का इज्जत इस तरीके से किया जाता है। बोलता है कौन रंडी से क्या औकात है हमसे बात करने का उसका, जो हमको उसने फ़ोन किया है।
ये मतलब ये कौन सा तरीका है, ये बताइए। ये रंजीत महापात्रा ये किस तरीके के डायरेक्टर हैं? हाँ, प्रोफेशनल मतलब क्या? हम यहाँ आज भी हम यहाँ काफ़ी लोगों के साथ काम करके बैठे हैं, ठीक, मतलब ये नहीं कि हम पागल हैं। यहाँ आज पेमेंट के लिए हमने कॉल कर दिया तो इतने गलत हो गए। ये Ranjeet Patra है क्या कि आर्टिस्टों को रंडी बोल रहा है। आज हम सर यहाँ हम आप लोगों को लाइव बोल रहे हैं, हमारे पास रिकॉर्डिंग है, हम आप लोगों को रिकॉर्डिंग सुनाएंगे। इतना घटिया कोई किसी को कहता है क्या? देखिए, हम यहाँ किसी का कमेंट पढ़ने के लिए नहीं बैठे हैं, प्लीज़ आप लोग समझ सकते हैं अभी मेरी फीलिंग को। मैं कभी लाइव आके कुछ नहीं कहती हूँ, लेकिन आज मुझे किसी ने अचानक से ऐसा बोला, हमको बुरा लगा। इसके लिए मैंने सोचा कि आप ये वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर कीजिए ना कि वो Ranjeet Patra को पता चले कि आर्टिस्ट होती क्या है। किसी आर्टिस्ट मतलब आपके भी घर में माँ बहन है, आप उनको भी रंडी ही बोलते होंगे जब किसी आर्टिस्ट को बोल रहे हैं तो। विक्की एक एडिटर है, बनारस का है। विक्की का फोटो निकालो, डी पी लगाया होगा उसने। विक्की एक एडिटर है, बनारस का है। बबलू दुबे के यहाँ काम करता था बनारस में। बबलू दुबे एक है डायरेक्टर। बबलू दुबे ने भी हमारा पंद्रह सौ रुपया पेमेंट नहीं दिया, ठीक। बबलू दुबे के यहाँ भी पेमेंट के लिए हम कभी नहीं रोते। आज हमारा मार्केट में डेढ़ दो लाख रुपया ऐसे ही फंसा हुआ है। कितने डायरेक्टर का नाम बोले। ये है विक्की, ब्राइटनेस कम करो इसका। ये है विक्की, देखिए आप लोग गौर से देखिए इस बंदे को। ये एडिटर है विक्की। इसने मुझे Ranjeet Patra के यहाँ शूटिंग के लिए बोला था। इसके थ्रू मैंने पूजा रॉय को शूटिंग के लिए भेजा। आज मैं पेमेंट के लिए एक महीने से हम किसी आर्टिस्ट, अगर हम किसी आर्टिस्ट को काम पे भेज रहे हैं तो जाहिर सी बात है पेमेंट देना हमारा बनता है। आज पेमेंट के लिए मैं उनके ऑफिस गई थी तो उसने बोला Ranjeet Patra को कॉल कीजिए। Ranjeet Patra को मैंने कॉल किया तो उसने इतनी गलत शब्द यूज़ किए हैं जैसे कि आर्टिस्टों की इज्जत कुछ नहीं होती है। हम भी तो मेहनत करते हैं ना यार, बहुत दूर से काम करने के लिए आज पटना में आए। बहुत सारे लोगों के बहुत सारे रूल हैं, लेकिन ठीक मैंने अभी तो कोई ऐसा डायरेक्टर नहीं देखा जैसा Ranjeet Patra ने शब्द यूज़ किया है। इतना घटिया भी शब्द कभी किसी आर्टिस्ट के लिए यूज़ नहीं करना चाहिए।
प्लीज़ आप लोगों से मैं यही निवेदन करूंगी कि इस वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर कीजिए, इतना ज़्यादा मतलब लोगों तक पहुंचाइए कि इस Ranjeet Patra को पता चले कि आइंदा आर्टिस्ट को से कैसे बात करना चाहिए, किसी के मजबूरी का फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। यार हम तो अपनी पेमेंट ही मांगने गए थे ना वहाँ तक, या पेमेंट के लिए ही कॉल किया था हमने, किसी अदर चीज़ के लिए तो मैंने कॉल नहीं किया था कि हम आपको परेशान करें तो बहुत अलग बात है। सामने जिस आर्टिस्ट से उन्होंने काम कराया उसका नंबर उन्होंने ब्लॉक करके रखा है सब जगह से कि वो फ़ोन मैसेज ना कर दे। तो मैं तो भाई पेमेंट के लिए खाली कॉल कर रही थी, उन्होंने इतना गलत वर्ड यूज़ किया। देखिए हमारे कहने का मतलब यही है कि बस आर्टिस्ट को आप लोग इतना गलत मत कहिए, बस आप लोग हमारी हेल्प कीजिए, इससे ज़्यादा हम कुछ नहीं चाहते हैं। Ranjeet Patra, उसका फेसबुक पे आईडी सर्च करो। इंद्रजीत जी, क्या बोल दिया Ranjeet Patra ने। Ranjeet Patra एक डायरेक्टर हैं पटना के, पहली बार मैंने उनका विक्की के मुंह से नाम सुना है
किन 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 प्रोड्यूसर बात करते हैं?
कि फिर पटना में है, पटना का डायरेक्टर है। विक्की ने उसकी शूटिंग के लिए मुझे बोला, तो मैं ऑलरेडी मोनू अलबेला जी की शूटिंग पे बिज़ी थी, तो फिर बाद में मैंने पूजा रॉय को भेजा शूटिंग के लिए। मैं कहीं शूटिंग अलग कर रही थी, तो पूजा रॉय को मैंने शूटिंग के लिए भेजा वहाँ, उसका पेमेंट एक महीने से नहीं दे रहे हैं। आज एक महीने बाद मैंने कांटेक्ट किया नंबर के लिए, तो उसने बोला विक्की को कि कौन कौन रंडियों से फ़ोन कराते हैं। बताइए हम लोग रंडी हैं, किस हिसाब से रंडी बोला जा रहा है? हम भी तो किसी के घर की बहन बेटी है ना, हम लोगों की भी तो इज्जत होती है ना। बस मैं यही कहना चाहूँगी, जिन लोग भी मुझे वापस पूछ रहे हैं, आप लोग मेरा वीडियो स्टार्टिंग से देखिए, आप लोग को पता चल जाएगा कि मैं क्या कहना चाहती हूँ और क्यों कहना चाहती हूँ। मैं किसी को गलत नहीं कहती हूँ यार, मैं पहले अपने आप को ना चेक कर लेती हूँ कि कहीं मैं तो गलत नहीं हूँ, उसके बाद मैं कोई कदम उठाती हूँ। मेरी आदत हमेशा से ऐसी है, मैं किसी चीज़ को बहुत मतलब सहन करते करते आई हूँ। खाली इतनी गलती हम लोगों की कि अपना पेमेंट मांग लेते हैं काम करने के बाद।
रुकिए, मैं आपको उसका रिकॉर्डिंग मैं आप लोगों को उसका रिकॉर्डिंग सुनाती हूँ। आप लोग लाइन पे रहिएगा, दो सेकंड खाली मुझे टाइम दीजिए। सॉरी, मैं थोड़ा बैक चली गई थी। मैं आप लोगों को अभी उसका रिकॉर्डिंग सुनाती हूँ, आप लोग बताइएगा कि मैं कहाँ गलत बोली हूँ उस डायरेक्टर से। खाली अपना पेमेंट ही तो मांगी हूँ ना। देखिए, मैं आप लोग को सुना रही हूँ रिकॉर्डिंग, सुनिएगा।
हेलो।
जी हमारी बात रंजीत जी से हो रही है? जी हम अनु चौधरी बात कर रहे हैं सर।
हाँ बोलो यार।
अच्छा सर एक बात बताइए, आप लोग काम कराते हैं आर्टिस्ट का एक महीने से पेमेंट रखे हैं, आप लोग को बदनामी से कोई मतलब नहीं, हमको बदनामी से मतलब है। मैंने आर्टिस्ट आपके इधर काम के लिए भेजा, आप पेमेंट क्यों नहीं कर रहे आर्टिस्ट का?
आप कौन हो?
हम अनु चौधरी बात कर रहे हैं, हमने पूजा को आपके यहाँ काम के लिए भेजा था।
कौन? किसको?
पूजा सिंह, पूजा को, पूजा रॉय को काम करने के लिए मैंने भेजा आप
किसको किसको भेजा था? मुझसे बात हुई थी तुम्हारी? मुझसे बात हुई थी?
ये देखिए कौन सा तरीका होता है बात
विक्की ने बोला है कि हमसे बात करने ने
अरे तो विक्की से बात
करने का।
बोला, इसके लिए।
करोगे ना कि हमसे बात करोगे तुम?
एक मिनट सर, जोर से मत बात कीजिए, ऊंची आवाज में हम आपसे बात नहीं कर रहे हैं, ऊंची आवाज में आपसे बात नहीं कर रहे हैं हम।
तुम तुम बात क्या बोली अभी? है ना, तुम तुम बात क्या बोली अभी?
विक्की ने बोला है आपसे बात करने के लिए, इसके लिए।
तुम मुझको फोन क्यों की? मुझको फोन क्यों?
अरे आपको फोन नहीं कि बोल
क्या है? क्या है?
क्या
क्या चुतिया पाएंगे?
देखिए कैसे बात करता है ये।
क्या क्या बोल रहे हैं?
क्या चुतिया पाए वो? हम मुझे फोन क्यों की अभी?
अरे आपको फोन नहीं कि बो, वो हम बोले कि पूछ रहा है कैश नहीं उनके पास, तो वो बोल रहे हैं कि बोले कि हमको चाहिए पेमेंट। अरे दो हजार होता हमको क्या?
अभी पेमेंट भेजा ना, इसी नंबर पर पेमेंट भेजा मैंने।
तो अरे तो पाँच सौ दे मेरे पास नहीं, हम दे देंगे। जब मैंने कहा तो जाने दीजिए।
क्या जाने दीजिए, मैंने मुझसे मुझको क्यों फोन कर दी वो?
अरे पाँच
मैं कौन होता हूँ इसमें?
हम बोले कि नहीं जो है उनके पास कैश नहीं जा रहा है।
वही बोले मैं डायरेक्टर हूँ कि आर्टिस्ट का बहुत हेल्प करता है। ये कलर का एक नंबर का रंजीत सिंह आज
चलो हम्म, तो भेज दीजिए भेज दीजिए पाँच सौ भेज दीजिए, हम आ रहे हैं कुछ देर में बताते हैं।
क्या भेज दें? किसको भेज दें?
उसी बता दीजिए पाँच सौ।
क्यों क्यों?
हम्म अरे पन, अरे बोले कि दो हजार होता पेमेंट, अब काम करा ना करा गलती मेरा है।
तो तुम दो, हमको क्यों फोन कर दी करेगी?
तो, तो दे दीजिए, मेरे पास नहीं है, ले लीजिए, हमको दे दीजिए, भेज दीजिए इस पर।
मेरे पास अभी ऑनलाइन नहीं है पैसा।
अरे तो कहाँ से अरे देना है ना पाँच सौ।
अरे तो मेरे पास नहीं है तो कहाँ से दोगे?
तो हम।
ऑनलाइन नहीं है मेरे पास। और दूसरी बात की रंडी मंडी से मुझसे बात नहीं कराना कभी।
देखिए किस तरीके से ये आर्टिस्टों को रंडी बोलते हैं। इनके पास कैप ऑनलाइन पेमेंट नहीं था तो मैंने कहा ठीक है आप कैश ही दे दीजिए। मैं यहाँ से बहुत दूर तक कैश लेने के लिए मैं कम से कम गई थी यहाँ से पंद्रह किलोमीटर अंदर पेमेंट लेने के लिए। बताइए, हम मतलब मेहनत का पैसा लेने के लिए गए थे, किस तरीके से ये रंडी बोल रहा है, आप लोग ध्यान से सुनिएगा कैसे रंडी बोल रहा है। हम तो इतना ही कहते हैं, कुछ डायरेक्टर ऐसे होते हैं कि आर्टिस्टों का बहुत हेल्प करते हैं, हम पीछे से ये भी कह रहे हैं, लेकिन ये कैसे बोल रहे हैं। हम कहें ये रंजीत सिंह लेकिन नहीं समझते आर्टिस्टों का दर्द, इतने दूर से हम लोग काम करने आए, ये बोले हम, ये कैसे बोल रहा है कि हम रंडियाँ हैं। देखिए
भेज दीजिए पर।
मेरे पास अभी ऑनलाइन नहीं है पैसा।
तो कहाँ से देना है ना पाँच सौ?
अरे तो मेरे पास नहीं है तो कहाँ से दोगे?
तब हम
ऑनलाइन नहीं है मेरे पास। और दूसरी बात की रंडी मंडी से मुझसे बात नहीं कराना कभी।
देखिए किस तरीके से बोल रहे हैं,
मैं क्या जानता हूँ, मैंने लाइन अप किया है ना, मैं जानता हूँ, मैं कुछ करता हूँ, तो मुझको फिर फोन क्यों आता है सबका?
सुनिए।
हम्म
तुम क्या कह के बुलाए हो, क्या नहीं कह के बुलाए हो, किस तरीके से काम करवाए हो, वो तुम जानते हो ना। क्या औकात है मुझसे बात करने की उसकी?
देखिए औकात की बात करते हैं,
ठीक है ठीक है, जाने दो, उसके बाद में आपको आप भेज दीजिए।
आज के बाद तुम भी शक्ल नहीं दिखाना, गाड़ी मुझे पहुंचाओगे।
तब हम
ऑनलाइन नहीं है मेरे पास। और दूसरी बात की रंडी मंडी से मुझसे बात नहीं कराना कभी।
ये रंडी बोल रहे हैं,
मैं क्या जानता हूँ, मैंने लाइन अप किया है ना, मैं जानता हूँ, मैं कुछ करता हूँ, तो मुझको फिर फोन क्यों आता है सबका?
हम्म
तुम क्या कह के बुलाए हो, क्या नहीं कह के बुलाए हो, किस तरीके से काम करवाए हो, वो तुम जानते हो ना। क्या औकात है मुझसे बात करने की उसकी?
ठीक है ठीक है, जाने दो, उसके बाद में आपको आप भेज दीजिए।
ये रंडी बोल रहे हैं और कह रहे हैं औकात क्या है बात करने की। Ranjeet Patra जी, इनकी बहुत बड़ी कैपेसिटी है, ये आर्टिस्टों का बहुत हेल्प करते हैं, जैसे कि बहुत बड़े डायरेक्टर हो गए हैं आज ये। दिनेश लाल, पवन सिंह, फलाना ढिंगाना के जो मूवीज करते हैं ना डायरेक्टर, उनसे भी बड़े डायरेक्टर है Ranjeet Patra जी। ऐसे ही बोल रहे हैं वो, जैसे कि बाकी डायरेक्टर इनके सामने कुछ नहीं है और कोई आर्टिस्ट इनकी कुछ नहीं लगती है। ठीक, किसी आर्टिस्ट से इन्होंने दो पैसे में काम करा लिया तो ये ये सोच रहे हैं कि बहुत बड़े स्टार बन गए, बहुत।